Hello everyone and welcome back to our channel JKSSB-6N4 So guys, यहाँ पे 7 बच के 45 मिनट हो चुके हैं यहाँ पे और आप सभी को बताएं यहाँ यहाँ पे यह इंडिन आर्मी और जेके पोलीस Constable Water Battalion के लिए जो हमने यहाँ पे क्लास से शुरू की हुई है यह उसका यहाँ पे क्लास नंबर 12 है यहाँ पे जिसकी अंदर हम काफी important आज जर्नल साइंस के उपर question करेंगे जो की काफी important रहेंगे आपके वई ठीक है So इस वीडियो से पहले मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूँ कि अगर तक आप इस चैनल के उपर new हैं तो प्लीज इस चैनल को subscribe करना ना बुले और प्लीज share करना ना बुले लास्ट में अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को like कर देना and then share So आज का जो मेरा पहला question है which is also known as marsh gas Mars gas हम किसको बोलते हैं तो फटा फटा जल्दी जल्दी इसका answer कर दो Mars gas हम किसको बोलते हैं option number A, B, C, D तो सही answer है इसका यहाँ पे C answer बिल्कुल सही है methane आपका right answer हो जाएगा methane को हम Mars gas बोलते हैं question number second की बात कर रहा हूँ what is the main component of gober gas gober gas का main component कौन सा भी आपका A, B, C और D तो फटा फटा जल्दी जल्दी answer कर दो यहाँ पे बिल्कुल simple question उड़ा हो यहाँ पे मैंने main component यो gober gas का होता है वो होता है methane option number C यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे आप सभी का answer ठीक है methane question number A, B, C, R, D तो जल्दी जल्दी answer कर दो यहाँ पे question number 3 का क्या answer रहेगा यहाँ पे अगर हम बात करते हैं source of sulfur की यहाँ पे तो यह सीना वार होता है गैलीना है जिपसीम है यह सारे source हैं किसके sulfur के बट कारना light यह है यह आपका source नहीं है sulfur का तो option number C the quantum theory was first initiated by quantum theory first जोया यह किसने यहाँ पे दिये थी वह आपको तो यहाँ पे आपके पास 4 option पड़े हैं यहाँ पे max bond, max plank albert einstein या neil board तो जल्दी जल्दी फटा-फट answer कर दो इसका quantum theory किसने दी थी वही सबसे पहले बिलकुल सही जा रहे हो तो यहाँ पे max plank यहाँ ना इन्होंने यहाँ पे quantum theory दी थी तो option number 4 का option number 20 सही answer हो जाएगा question number 5 की बात करते हैं galvanized iron sheet have a coating of galvanized iron sheet होती है उसके ओपर coating हुई होती है किसकी coating हुई होती है भई chromium की, zinc की, lead की है, tin की तो फड़वाटी यहाँ पे answer कर दो अपना-पना जल्दी यहाँ बिलकुल ठीक है यहाँ पे question number 5 का zinc का आपका right answer हो जाएगा option number B सही है इसका question number 6 की बात करते हैं balloons और filled will balloons की अंदर कुन सी gas बरी जाती है भई तुमारी argon, nitrogen, oxygen या helium तो यह बिलकुल simple question है यहाँ पे तो आप सभी को पता होगा इसका क्या answer है बिलकुल सही जा रहो है यहाँ पे helium option number D आपका सही हो जाएगा helium जो होती है यह balance की अंदर यहाँ पे gas fill होती है इसके अंदर question number 7 की बात करते हैं energy produced in nuclear reaction is given by जो energy हमारी produce होती है nuclear reaction में वो किस ने दिया था भई ठीक है यह concept किस ने दिया था तो यहाँ पे जल्दी जल्दी answer करते हैं यहाँ पे 7th का क्या answer हैगा जो भी हमारी energy produce होती है nuclear reaction के अंदर वो किस ने दिया था Einstein's law ने दिया था ठीक है Einstein का lie 7th का C answer हो जाएगा भी 8th की बात करते हैं यहाँ पे which one of falling has maximum calorific value maximum calorific value यह हो किस की होती है minimum होती है maximum होती है maximum होती है जादा तो सबसे जादा calorific value किस की होती है coal gas की, producer gas की, water gas की यहाँ oil gas की तो यहाँ पे इसका answer क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा, यहाँ पे oil gas, तो option number D इसका सही answer हो जाएगा आगर वीडियो पसंद आ रहे है तो प्लीज वीडियो को like करना ना बोले भई question number 9 पे आते हैं which of the falling is used to treat anemia anemia की treatment के लिए यहाँ पे क्या हम use करते हैं ठीक है तो यहाँ पे आपके पास 4 option पड़े हैं तो फटा-फटा answer करते हैं यहाँ पे anemia की treatment के लिए हम क्या use करते हैं तो 9th का यह answer हो जाएगा iron 59 तो option number A सही हो जाएगा question number 10 की बात करते हैं chirolyte is an ore of which one of the falling metal यह chirolyte है यह ore है किसका कौन से metal का यह ore है chirolyte तो जल्दी जल्दी answer कर दो यहाँ पे option number A, B, C, D question number 10 का answer करो जल्दी बिल्कुल ठीक है यहाँ पे aluminium option number A सही जा रहे हो तुम लोग question number 11 है in the process of electrolysis reduction occurs at ठीक है जब हम electrolysis का process चलता है तो reduction जो है वो कहाँ पे अक्कर करती है भई anode पे, cathode पे, यह दोनों के उपर यह किसी के उपर नहीं करती है in the process of electrolysis reduction occurs at कहाँ पे होती है भई तुमारी 11 का क्या answer भी तुम लोग दे रहे हो cathode बिल्कुल ठीक है यहाँ पे option number B सही answer हो जाएगा question number 12 very very important milk is a, milk क्या तुमारा compound है, metal है, element है यह mixture है very very important question है milk आपका क्या है जल्दी से जल्दी answer कीजिए question number 12 का यहाँ पे तो milk एक mixture है यहाँ पे ठीक है तो option number D का सही answer हो जाएगा, question number 13 के उपर आते हैं, the chemical substance frequently used in the fluorescent tubes are fluorosan tubes यह होती है, ठीक है इसके अंदर यहाँ पे कौन सा chemical substance हम use करते हैं भई, ठीक है तो यहाँ पे option number A, B और C, और D, तो तुम लोग जल्दी जल्दी answer करते हो, फटा-फट इसका question number 13 का क्या answer रहेगा बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे mercury, vapor and argon, ठीक है, यह आपके use होते हैं यहाँ पे fluorosan की अंदर, तो option number C, इसका सही answer हो जाएगा, question number 14 के उपर आते हैं, which of the falling gases is not known as green house gas, इन चारों में से कौन सी gas जो है, जो की greenhouse gas नहीं कहलाती है, hydrogen, nitrox, oxide, methane या carbon dioxide, तो question number 14 का जल्दी जल्दी answer कर दो, कौन सी gas होगी भई, जो greenhouse gas नहीं है आपकी, बात करते हैं, hydrogen की, methane की carbon dioxide, they are greenhouse gases, but nitrous oxide जो है, यह आपकी not, आपकी greenhouse gas है भई, ठीक है, यह आपकी greenhouse gas नहीं है, तो option number B, इसका सही answer हो जाएगा, question number 15 के उपर आते हैं, in atomic reactors, graphite is used as, atomic reactor के अंदर, graphite हम use करते हैं, किसके लिए, moderator के लिए, फ्यूल के लिए, या linear of the equator के लिए, या linear of the equator के लिए, लिब्रिकन के लिए, तो question number 15 का फड़ा फड़ा आंसर कर दो, क्या होगा भई, atomic reactor के अंदर, graphite हम use करते हैं, as a moderator, तो option number A, बिल्कुल सही है तुमारा, ठीक है, option number A, बिल्कुल सही जा रहे हैं तुम लोग, अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो प्लीज वीडियो को making dynamite is, बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे, nitroglycerine, तो option number D, इसका सही है तुमारा भई, ठीक है, question number 17 दा गया तुमारा, गामा रेस आर, गामा रेस क्या है तुमारी, high energy postron waves, high energy electromagnetic, high energy electron या low energy electron, देखो, गामा रेस की high energy ही होती है, बड़ या electromagnetic होती है, तो option number B, इसका सही answer हो जाएगा तुमारा, question number 18, यह भी तुमारा important है, काफी वार repeated question है यहाँ पे, air is A, air क्या तुमारा, mixture है, compound है, element है, यह solution है, तो 18 का जल्दी जल्दी answer कर दो, air क्या तुमारा भई, तो air की बात करते हैं, त air तुमारा क्या है, एक mixture है, तो option number A सही है तुमारा, question 19 की, the Indian botanical garden is located at, जो Indian botanical garden है, यह कहाँ पे located है बारत के अंदर, Delhi, Alabad, Kolkata, यहाँ लखनाउ में, तो जल्दी जल्दी answer कर दो, फटा फटा इसका भई, Indian botanical garden is located at, बिल्कु ठीक है, यहाँ पे Kolkata, option number यहाँ पे C, बिल्कु सही जा रहे है तुम लोग, Indian botanical garden जो है, यह तुमारा, Kolkata के अंदर है तुमारा, ठीक है, question number 20 के अपराता है, coffee is extracted from the, coffee जो है, यह कहां से extract होती है, flower से, या seeds से, या fruit से, या leaf से, तो यह बिल्कु सिंपल सा question है, यह तुम लोग के लिए हो यहाँ पे, answer करो जल दे लिए, बिल्कु ठीक है, seeds, जो भी coffee extract होती है, वो seeds से होती है, तो option number 20 का सही answer हो जाएगा, question number 21 की बात करते हैं, which are falling is a plant hormone, इन में से कौन सा plant hormone है आपका, option number A, B, C और D, बिल्कु सही जा रहे हो तुम, option number B, auxin, auxin जो है, यह एक plant hormone हार्मोन आपका, तो 21 में का यहाँ पे B answer हो जाएगा, question number 22, most important question, mushrooms is a, mushroom क्या तुमारा बई, option number A, B, C और D, answer करो जल्दी, mushrooms क्या है तुमारी बई, बिल्कु ठीक है, mushroom आपकी fungus है, तो option number C, इसका सही answer हो जाएगा, question number 23 की बात करते है, golden rice has the highest quantity of, यह golden rice होते हैं तुमारे बई, उसे में highest quantity होती है, कौन से vitamin की, vitamin A, vitamin B, vitamin C, या vitamin D, तो फटा-फट, answer करते हो, यहाँ पर question number 23 का, golden rice has the highest quantity of, vitamin A, तो option number A, इसका सही answer हो जाएगा, question number 24 के उपराते हैं, the device to measure the rate of stem growth is, जब हम किसी भी पेड की जड़ों की growth, ठीक है, यह stems होते हैं, ठीक है, उनकी यहाँ पर growth का measure करना हो, तो वहाँ पर एक device होता बई, तो वह क्या, कौन सा device होता बई, तो चोबीस में का क्या answer होते हैं, जल्दी जल्दी फटा-पट कर दो यहाँ पर, ऑक्सेनोमिटर option number D, बिल्कुल सही जा रहे हैं, तो ऑक्सेनोमिटर option number D, इसका सही है, question number 25 के उपराते हैं, यह लिटमस पेपर होता है, यह आपका chemical laboratory में बनता है, वो किसके लिए बनता है तुमारा भे, ठीक है, किसका बना होता है, किसका बना होता भई वो, अलगी का, लिचन का, यह फंगाई का, यह फर्न का, तो जल्दी लिए answer कर दो, लिटमस पेपर यह chemical laboratory में यूज होते हैं यहाँ पे, वो किससे बने होते हैं भई, वो तुमारे लिचन से बने होते हैं, option number B, बिल्कुल सही है यहाँ पे, question number 26 की बात करते हैं, the branch of botany under which fungi is situated, ठीक है, the branch of botany under which fungi is situated, तो उसको हम क्या बोलते हैं भई, तो question number 26 का क्या answer हो जाएगा भई, जल्दी लिए फटावर कर दो, mycology, बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे mycology, यहाँ पे यह दो option यहाँ पे repeated हो चुके है, mycology, यहाँ पे option number C, बिल्कुल ठीक है तुमारा भई, question number 27 की बात करते हैं, यहाँ पे, which plants leave are used to make outer wrap of bd, ठीक है, जो भी तुमारे यह बीडी होती है भई, यह टबाकु यहाँ पे यह बंदे पीते हैं भई, तुमारे बीडी बाला है, ठीक है, यह उसका outer wrap होता है, यह उपर वाला पत्ता होता है, यह तुमारा, ठीक है, वो कौन से plant का बना होता भई तुमारा, ठीक है, काफी important question मैं इसको ले सथका हो यहाँ पे, तो इसको जल्दी जल्दी फड़फड answer करतो, कौन से वो यहाँ पे leaves का बना होता है, कौन से plant का बना होता भई तुमारा, वो पता, तो यहाँ पे इसका answer हो जाए, को question number size का आंसर हो जाएगा यहां पर टेंडू तो यहां पर option number C इसका right answer हो जाएगा टेंडू आपका वो plant है यहां पर ठीक है जिससे यो BD का पत्ता यहां पर होता है बढ़ा राप होता है उसके उपर question 28 की बात करते हैं which one of falling is the longest flower in the world longest flower in the world important question है यहां पर which one of falling is the longest flower in the world जल्द यली answer कर दो यहां पर बिल्कुल ठीक है यहां पर रोहित ठीक राफल एशिया option number A आपका सही answer है राफल एशिया यह longest flower है पूरे वर्ल्ड का भई question 28 the gas released during the photosynthesis why the green plant is यह green plant जब photosynthesis का process चलता है यहां पर ठीक है तो उसमें कौन सी gas release होती है nitrogen, oxygen, water vapor या carbon dioxide question number 29 का क्या answer है का जल्दी यल्दी फटाफट कर दो यहां पर बिल्कुल ठीक है यहां पर जब भी यहां पर green plant during photosynthesis के अंदर यहां पर gas released होती है वो होती है oxygen ठीक है जो हम लोग लेते हैं भई तो आपका यह homebuck का यहां पर question यहां पर तुम्हें question छोड़ रहा हो यहां पर tallest terrestrial tree on the earth is tallest terrestrial tree जो earth का वो कौन सा भी तुम्हारा यह चार option तुम्हारे पास पड़े हैं A, B, C और D यह तुमने मुझे अब यहां पर comment section के अंदर देना है ठीक है तो please यहां पर video को like करना ना बूले अगर इस channel के उपर new है तो please इस channel को यहां पर share करने अपने friends के साथ जो भी यहां पर JK police की या आपके junior assistant की या आपके Indian army की तहरी कर रहा है कोई भी तो उन के लिए यहां पर यह channel बिल्कुल best रहेगा यहां पर ठीक है तो please channel को subscribe करना ना बूले लास में यह भूलोंगा कि लास में जब आप लोग जाओगे तो वीडियो को like करके जाना भी ठीक है thank you friends and have a nice day मिलते हैं next वीडियो के लिए